को हर हालत में हिट करता था और लैंस को उसे ही उससे छीन कर वापस लाना था वो देखता है कमूरा वो ड्रोन कीलियन नाम के एक आदमी को देने वाला है जिसका एक हाथ रोबोटिक है वो तुरंत उन पे हमला करता है और कमूरा को मार कर वहीं बेहोस कर देता है पर जैसा ही वो कीलियन पे हमला करता है वो अपने रोबोट इक हाथ से उसे पकड़ लेता है और उसके चेहरे को स्कैन करने लगता है किसी तरह लैंस अपने आपको उससे छोडाता है पर तब तक वहाँ कीलियन के बहुत से आदमी आ जाते हैं लैंस अपने जेब से एक गैजट निकालता है और उन पे चला देता है जिसे एक गलो करने वाली कीटी उन्हें दिखाई देती है जिसे देखते हैं सारे लोग फ्रीज होकर उस कीटी को ही देखने लगते हैं लैंस अपने एक और गैजट की मदद से उपर उड़कर उस कीलियन के पास से वो ड्रोन वाला ब्रीफ केस ले लिता है आगे हम देखते हैं कि लैंस वो ब्रीफ केस लेकर अपने आफिस में आया है वो सीधा वहां के गैजट रूम में जाता है और पता करता है कि उसके पास यह अनुका गैजट जिससे गलोईंग किटी निकलती है वो किसने बनाया है वहां हम वाल्टर को देखते ह जिसे हमने मूवी की सुरुआत में देखा था उसने ही यह बनाया था लेंस उस पर गुस्सा करता है